यू आ वाचिंग चैनल वाई चैनल वाई अ साथ एशन कनेडियन चैनल अगली मीटिंग दी डेट है गिया हो कि सरकार वालो 15 जन्री पाद इती गई है आज दी मीटिंग चर्चा भी करांगे कि इस मीटिंग दे विच की कुछ होया है क्योंकि जो मीटिंग शुरू होई सी था जिते किसान पहला ही कहा रहे हैं कि आज भी उनानों कोई उमीद नहीं है कि इस मीटिंग दे विच कोई हिला जा कोई सिटा जड़ा है गाओ सरकार वालों दिता जाओगा पर निंद से कि तोमरों नहीं गल करिये था सरकार देमंत्री निंद सेंग तोमर एक फिर जड़े है कि किसान आगुवा नों कहने ने कि आपा खेती कानुना दे उत्ते चर्चा कर लिए क्योंकि जिकरेश कोई संशोधन कराऊना है गा तो उसनों लेकि आपा एक फिर गल कर लिए पर इस तो खफा होके जिड़े किसान आगुवने उनने सरकार देंगे अपना विरोज जताया है गा उनने किया कि असी हर वार एक को गल जड़िया पर द्वार द्वार इसते चर्चा कर दे है गया कि असी जद तक सरकार इतिन खिती कानुन रद नहीं करेगी उस तो अग्गे असी नहीं पर सानू समझ नहीं आ रही कि सरकार जड़िया क्यों हर वार आके इना कानुना दे वीचा शुन्शोद्धन दी गाल कर दी है गिया उताही निन्दर सिंग तो अमरू नहीं विक्या कि कलियां तोहडियां ही जथे बंदियां नहीं है और भी देश देविच बहुत सारी कुछ बदलाव करनवाला है पर तेन खेती कानून जेड़े नहीं किते जा सकते हैंगi है एही कारना कि बलबीर सिंढ róż हो राजयवाल हो री ये निये उस समय पिर उनbahar कहना की वीडियो भी जान पर सामण आउंदेटी की कि सरकार हमीशा उननों बला लेंदी है क्योंकि पाजपादी समय सरकार है सब कुछ उनना देखोड़ हैगा पर पता हमसानों समझ नहीं होंदा कि क्यूं समा जड़ा है गाओ बरबाद किता जा रहा है गाओ वीडियो के सितनों अगे जाके इस रामागे पर जो ताजा खबर जड़ी है गया वही है कि किसान जड़े ने वह वख्यानी पामन देविच और बाहरन अनकलना शुरू हो चुकर ने क्योंकि आज भी 2 सड़ा 2 कंटे मीटिंग देविच जड़ा है गाओ है। आपने आई है कि आज भी मीटिंग ने विच कोई भी सिट्टा जड़ागा और नहीं निकले हैगा तो विखना होएगा कि अगली मीटिंग जो 15 तरीक दी है गया उते विच की कुछ होंदा है गा तो अनुदा दी है कि लगबग एक कंटा मीटिंग चलना तो बाद हाफ टाइ कर देने उन्हें इंतिजार कर देने मोन वर्त तक देड़ा होता रहा जांदा है गा उन्हें कि लांच भी जड़ा है गार नहीं करने कुछ इस तरह नहीं वीडियोस भी जड़ाएं से उसमें बाहर आई है तो मंत्री वापस आउंदे ने था और फिर कवरे द्वारा मीटि कर देन तो मिड़ा होगा हो भी जड़ा हो शुनवाइं जड़ा हो स्प्रीम कोड़ दे विच्वी है गी एक आप स्प्रीम कोड़ में इन्हें नामिनी ले रही है मीटिंग आज भी आठ दोर मीटिंग हो चुकी है कोई फैसला है गई नहीं निकल के आ रहा रहा है गा, राजेवाल होने दा समा जड़ जड़ा है कि सरकार अपडा भी ख़राब करनी एथे, किसान ना Auch अग्याहनला क्या राजेशी कानुन जड़ तक रद नहीं हों दे हैं, उस तो अगली जड़ी गल्बात जडिया होई शुखू नहीं हूंदी है फिर क्यों किसान ना नु लेके जा इस कानूना नु लेके जडिया इस ते चर्चा करनु जडिया सरकार के लिए कि कुछ कहना है किसान अगुआ दा आज दी मीटिंग नु लेके आओ इक पर इसोंग देयां देखो आज दी मीटिंग देविच सरकार दा पहला वाला ही रोखा, सरकार कहा रही है कि असी सोदा करनों त्यारा, असी कनून जड़े रद करनों नहीं त्यार गिया, तो ओधे चासी साफ किया कि असी एक इंच भी पिछे नहीं हटांगे, जो होंदा होजे असी एक कनून करवाए तो बना जड़ा वापस नहीं जामांगे, तो आज दी मीटिंग जड़ी है गिया, ओ बेसिटा रही है, आज दी मीटिंग देविच कोश्वी जड़ा नवानी सी वाप परे है, होन सरकार ने जड़ा है क्या भी अगली मीटिंग जड़ी ऐसी ऐसी पंदरा तरीक न एक ते आसक जड़ा कसान प्रेड मार्च रख्या होया, दिल्ली दे विच ओधियां त्यारिगां जड़ी जड़ा ने जड़ा ने जड़ा ने तो आसी देश देविच वासदे सारे लोका नो एक कह रहे है क्या अपने ट्रेक्टर त्यार रखो और छबी तो दो तन दन पह गया, तुसी यह करने का गैर सब्दान का, वि एदे वास्ते तुसी जड़ा सुपरीम कोड चले ज़ो, उसी कभी आसी जड़ा संगा अरश्दे मिदान दे विच चा, जो भी फैसला होगा संगा अरश्दे मिदान दे विच होगा, और अनतम फैसला जड़िगां जथे मतलब निगा जिनना समा कनून जिड़े रद नहीं हुन देगे तुसी जिनना मर्जी कही जो भी कनून रद नहीं करनेगे असी बेल लकुल फर्मा अपनी गालते के कनून रद करवाए तो बेना एक वी एंचेडा पिछे नहीं हटांगे पर एस सरकार जो आप गई के फासिस् मतरी एक शब्द भी नहीं बोल देगे एदो तो तैया कि ए लोक वरोदी सरकारा लोक कांदी दुश्मन सरकारा और एदे खलाफ डटन दे लई लड़न दे लई जा एदो तो जितन दे लई सनू बहुत वादें दोलन दी होर त्यारी करना मीटिंग चली हैगी या पहली जा होएगा दुजी गाल भी जड़ों मेटने चली हैगी और उन्हाने जड़ात मेंदर तोंबर जीने नाल दी नाली कह रहता है भी होर कोई प्रस्ताव तुसी रख सकने हो एक नून राद करंदी प्रकिर्यास सरकार कोड़ है नहीं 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 करना है तो आड़ा जवाब सा जान सी मरांगे और साधी कोई स्तोलावा गाल बात में होई ना किसे चर्चाते सी गाल कीती है कि ना किसे को लोज बाई क्लोज ते गाल कीती ना सी करना चौने जड़ी सरकार सानु फेर तोमर जी केंदे या भी तुसी सुप्रीम कोड जल जो आपां उत्ते चाल देया एक इंच भी पिछे नहीं हटांगे जो मरजी होजे जिन्ना चेर एक नून रद नहीं होगे मेटेंग विच्छाटके चले गया है पर असी मोन तार के उपर बैठे रहा है असी क्या सी ना चाह पीनी ना पानी पीना ना प्रशादा शकना है असी उपर बैठे रहा है कटो क पर चाड़ी मिन्ट बाद फेर जड़े मंत्री ने फेर उपर गया ने फेर इससे गलते चर्चा शुरू हो लग पी पर आपने लेडराने के अब यसी कोई बैस नी करना चोंदे कोई चर्चा नी करना चोंदे साड़ा अंदोलन इससे तना जारी यह ते जारी रहेगा असी और वाले समय दे वेच आप दियां मिठगा करके अंदोलन इससा बड़ा वड़ा त्यार करके ते देश दे कोने कोने वेच लोकान होर जागरूप करके असी 26 जनरी दा पूरा प्रोग्रम करांगे सब्सक्राज केशल अर्ली हीरिंग करतांगे अशी है आप मीटें करांगे घर्जाएड सब्सक्राइन कोट्राइब बड़ा करता इसीअ म्हों स्ब्सक्राइब कोई हो दे रिजल्ट नी निकल के आ रहा इस करके अगली तरीक सरकार ने पंदरा रखी है लोड़ी तो बाद ते पंदरा तरीक देवेच वेखो की निकल के यह हुदा है कोई समय तो बार है सारी स्टोरी सारी दुनिया शड़कां ते बैठी है ते सरकार जब यह गल कह रही कि कुछ लोग जड़े ने बहुत जादे लोग जड़े नो इदे पक्ष्ट ने इस करके समय तो सारी गल बार है सरकार नूं कौन समझा भे कि लोग सारे शड़कां ते बैठे ने सारी दुनिया शड़कां ते बैठी देज शड़कां ते बैठा प्राज करनवास्ते गदी रेबाये उन्हा लोकान जिनना लोकाने चुनके नानों गदी रेबाया गदी लैक कीता फैंसली बिनाण दे लैक कीता है अचो ओ लोक जड़े सारे शड़कां दे फिरते पहने पर इना दा मैंनु लग दा भीना दी नियत बेलकुल खोटी हो चुक नियत बिलकुल साफ नी सरकारुन नियत साफ करनी चाहिए साफ नियत करके ही मिट्गेस बेटाओ चाहिए है असी फिर सोड़े चैनल दे रहा है एक वर सरकारुन घल्ट नितिया कारण सारा देश छटकाते हैं कि रोटी ता साड़ी हुंगे जरा सी खाई ना खाई यह ता किसे रखी तो मिटिंग करके आउंदे कदी अम्मी शाद जी नाल कदी राजना सिंग जी नाल ते उस तो बाल भी जदो मीटिंग के साना दे नाल हुं दिया तो कोई भी जड़न तीचा हो नहीं निकलता हुं फे 15 जड़ी निकलेगा वट्टी तार दे वेचे लग्टा दे वेचे तार दे वेचे ट्रमाच निकलेगा की अजेया कुछ होवेगा इस किसान अंदोलन देख शबी तरीक दा बड़करार है और हो गया उसे तना चब्याजे बड़ी दूर पर यह उद्दू बाद एक्शन प् देखो मेरे देंजनी है मैं नहीं कह सकता है अठ भी मीटिंग आज तुसी करके आ रहे हो पहली मीटिंग तो स्टार्टिंग एही गलना सुनने जब्स बंदी दे आकों आदा करना भी बार बार रहा हो बार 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 गल तोड़कि जे गलो प्डिना शुरू कर देता ह अदर ने पासे ली मीटिंग हुं दिया लोक्ते वियूने भी उन्हों लाइव करना चाहिए ता रूपला देखो कोट की फैसला लें दिया कोट दा फैसला उन्न तो बाद डिसीजिजन हो गापाने की करने देखो मेरी ता ज़ना चलना था मतल्य नहीं हां जाना थी गाला ह सब्सक्राइब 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 यह आग्रे रहा कि रिपिल के अत्रिक कोई और विकल अगर यूनियम दे तो सरकार उस पर विचार करेगी लेकिन बहुत देर तक चर्चा के बाद ही कोई विकल्प आज प्रस्तुक नहीं किये जा सके और इसलिए आज चर्चा का दोर यही सगित हुआ और यूनियम और सरकार दोनों में मिलकर यह तय किया है कि पंदरा जन्दली को उन्हां दोपेर बारा बजे बारता के लिए एकटा होंगे वो लोग भी अपने यहां बात करेंगे हम लोग भी अपने यहां बात करेंगे और मुझे आसा है कि पंदरा तरीक की जो बैठक होगी उसमा कोई समाधान धोड़ने में हम लोग सफल होंगे पर क्या बंद्रकारिक को जब आएंगे तो किसी सारों नहीं आश्वसंद दिया कि कोई नई विकल्प लेकर आएंगे इस कैसे को जो आपके रहे हैं। स्वभावी रूप से अंदर जब चर्चा होती है तो बहुत सारी बाते होती हैं। और उन सब बातों को सारुणिक करना उचित नहीं होता। लेकिन जब चर्चा हुई और चर्चा में मिर्णाय तक नहीं पहुश सके। तो निश्दुक से कही विसे ऐसे हैं जो उनके भी ध्यान में आए। तो इसलिए जब अगली चर्चा होगी, तो अगली चर्चा में वो सब बाक्षीत करके ही दोना पक्ष बैठेंगी। जब ब्रह्मा जी आप क्यों रहे हो, लेकिन बेठक में किसी भी किसाम निता ने इस प्रकार का प्रश्ताव नहीं दिया। सरकार ना बारबार यह कहा है और अनुएप किया है कि वो कुछ बैकल भी प्रस्ताव देंगे तो सरकार इमपर जरूर विचार करेगी। किसान union के तरफ से आना चीए ना पुरसान जी, मेरे रात के तरस्ताओं से कुछ होना यह ला देना हमने लिए दिखिए, हमने सीधा एप्रोच किसी को नहीं किया, क्रसी कानूनों पर आंदोलन है किसी कानून पर आंदोलन के पक्षकार हैं, उनका मानना यह है कि यह कानून निगस्त किये जाने योग्य है, देश भर में बहुत सारे लोग इस पक्षके हैं, जो कानून का समर्थम कर रहे हैं तो जो निगस किये जाने के पक्ष में हैं, उन यूनियम से भी लगातार सरकार सम्मान पूर्योग बार्ता कर रही हैं, जो लोग समर्थम में खड़े हैं, वो हमको जब अवेगोद भेशते हैं, तो हम उनको भी मिलने का समझ देते हैं, मुझे इस बात की प्रसनदा है कि बावा लखा सिंजी सिख समाज के धार्मिक संथ हैं, और उनके बन में ये दर्द था कि किसान आंदोलन पर हैं, सर्दी का मौसम है, और ऐसे में इसका समाधान जल्दी होना चाहिए, तो उन्हों ने मुझे सूचन भेजी, मैंने बहुत सम्मान से उनका समय निशित किया, वो बारता के लिए पधारे, उन्हों ने किसानों की बात को सरकार के समझ रखा, मैंने सरकार के का गानुनी पर्ष को उनके समझ रखा, और मैंने उनको यह भी बताया कि यूनियन सर्चर्चा के दोरान जो उनकी कठनाईया हम लोगों को शन्यान में आई उन पर हम लोगों ने एक लिखिक प्रस्तावी यूनियन को दिया कि सरकार इन पर खुले मन से विचार करने के लिए तयार है लेकि यूनियन में उन सरी चीज को खारेज कर दिया और मैंने उनसे यह प्रास्वा की कि आप तो यूनियन के लीडर से बात करें यूनियन के लीडर रिपिल के अत्रिक जोगी विचार व्यक्त करते हैं वो सीधा हमको विचार व्यक्त करें हमको प्रस्ताव दें अत्वाब हो अगर आपको भी कोई प्रस्ता देते हैं और आप हमको कंवे करते हैं तो भी निश्वत रूप से हम विशार करेंगे तो मद्यस्ता के लिए हमने अपावा लखा सिंग जी को ने कहा उनके मन में किसानों के प्रदी जो दर गखा उसके तराण उने ने हमको कहा त तो सौबावी गुरूप से विशे किसानों का भी है और विशे धार्मिक संथ का भी है तो किसानों का भी संभान हमारे मन में है और धार्मिक संथ का भी संभान हमारे मन में है इसलिए बावा लखा सिंगी से बहुत अच्छे बातां उनमें चेर्चा होई और मुझे आसा है कि साइब उन्होंने समद्धे लोगों से बात कि यह जो आंदुलंकारी पक्ष है हम उसी से बात्चीत कर रहे हैं अगर आवशक्ता पड़ेगी तो आने वाले कल्ब सरकार इस दिस्ता में विचार कर सकति तिर अभी कोई ऐसा विचार नहीं कि सरकार ने करा है कि अब इस दिसिजन है वो सब्रीन कोड़ देना है दिखे दरहसल क्या है कि सरकार ने ये नहीं कहा सवबाबे गुरूप से हम लोगतंत्रिक देश के नाद्रिक हैं और हमारे लोगतंत्र में राज्यसवा और लोगसवा से कोई कानुम परित होता है जो सवबाबे गुरूप से उसका विच्टेशन करने का अधिकार मानने उच्छतम नहायले को यह है और इसलिए उच्छतम नहायले के प्रतिक नाद्रिक की और भारत सरकार की और सभी की प्रधिवद्दता की बाच्छीत इस मामले में आती है लेकिन सुप्रीम कोट जिस दिसा में नेड़े होएंगे तो सरकार के सुप्रीम कोट के प्रतिक प्रतिक नहायले किसान ही लेता ही विकल्प यह कर आएंगे और मुझे आसा है कि सभाबान की ओर हम सब बढ़ेंगे मेरे सामना तो महीं कही लेकन स्वाबा पिर रूप से अभी पर रख की कि सुप्राइब और सुप्राइब नहीं है कि पहले हम 109 का प्लेकार देश के और तब से लिकर कि आप तक जीन देंगे या मरेंगे तक कि अगर बात आगरी है तो जा पंदलकारी के लग रहा है कि इसना हुदाय परिवर्चन होगा कि तीनों प्रिश्चे खादूनों को ड्रत करने की जो पात है उसमें कोई अभिकल्ब आज में की पिछली मीटिंग देखा थे कि बलबीर सिंग राजेवाल हुना अते तोमर जड़े मंत्री ने निरेंदर सिंग तोमर उना विश्कार जड़ी तलकी सी वह विखरनों मिली सी इस वार भी जड़ा है गया इस हिलसला जारी है एक वीडियो भी जड़ी है गिया हो अंदर तो बहार आई है जिसने विचे बलबीर सिंग राजेवाल होरी जड़े ने हो हो अपने मंत्री जड़े ने उन्हों कह रहे ने कि सरकार इस समय उना दी हैगी हो कुछ भी कर सकते ने पर जिस तरीके देना उना दा समा बरबात किता जा रहा है क्योंकि हर बार सरकार एंद्य जड़े ने हो इही कहने ने कि जदो तुसी कानून दे उते चर्चा कर लो क्योकि जड़के ची च्छ रफोती मीटिंग साफकार दिता हो कि कि इना कानून होते रूफ चर्चा जड़égा हो नहीं हो वेगी जदो तक इह कानून वापस नहीं ले जान गे ओधो तक अगली का बात शुरूर नहीं करांगे पर जिस तरह हर मीटिंग दे विच आ के मंतरी सहब ये आ के कहने देने कि अपा कानुदा ते चर्चा कर लिए क्योंकि एह बहुत जिरूरी ने बहुत सारीया हो जथे बंदिया जडिया ने इना दिया जडिया कह रही हैं ने कि एह बिल इना दे उत्ते चर्चा नहीं करांगे ते हड़ा अज भी स्टैंड जड़ा हैगा वह बरकरार हैगा मनों खुद नूं समझ नहीं आ रहा है कि क्यूं सरकार आपना अते किसरना दा समा बरबाद कर रही हैं गिया पहला असी आपने दर्शकानों जडिया वह वीडियो दखा सकते हैं लेकर आप अपने जौइंट सेक्क्री को लगादोगे फिर साफ्य को लगा दोगे मेरे पास भी लिस्त चैना हम नहीं डित्यार नहीं सिर्वेम एपर इसक्रणे में हैं फिर पिर आपका फैस्राइवर्य कि शbles है कि बहुए लोगों की बशे क्रड़ां लगत दे ह तो इतने दिनों से बार बार इतनी चर्चा हो रही है आप जिस तरह से आज आपका मूरू मिले लग रहा है करता है कि आप इस बात को निटाने के का आपका मन नहीं है कि अधिने लिए इसे पिशाइब कि यह अधिने लेकर ने पंजाबी वजदे ने उना निया नहीं हार मीटिंग लिए इक आस हुंदी है कि शायद आज कोई हाल निकलेगा कि सांज जड़े वह वापस जाणगे लेकिन इस तरह कुछ भी देगा हुआ लेकिन नहीं नहीं आख जो सिंग सिद्धू हमेशा ही किसानी उन दोननों लेके अपने इंकाल रख दे आए ने अज भी उना वनों मीटिंग शुरू होन तो पहना के ट्वीट जड़ा है किता गया जिदे विच उना ने ट्वीट किता उनने के अंदर नों किया कि एह सर्माइदार नहीं है एह किसान अने इननों तुसी अपना हाकी दे दोगो एहे उसी चे खुश होनगे की कुछ किया नवजो सिंग सिद्धू ने एक श्पेशल रपोर्ट है क्योंकि उना दिया फसला दी लागत कीमत विक्री कीमत तो वद है ताड़े सरमाइदार दोस्ता दे उल्ट किसाना नों जन तक पैसा नहीं चाहिदा पर अपनी सही आमदनी चाहिदी है एथे दाज दिये कि इस तो पहला बीते दिन किसाना वलों कड़े गे ट्रेक्टर मार्च उत्ते विन जो सिंग सिद्धू ने ट्वीट कर देया के अंदर सरकार उते निशाना साध्या सी उना ट्वीट कर देयां लिखिया कि एहे मंदपागा है कि खेता चे काम करन वाला ट्रेक्टर सडका उते उतर गया आते बैरिकेड खिच रहे है ट्रेक्टर साधी सफलता दा परती ही कै जो हून गुस्से दे रूप विच एक तरफा पाख लेंड वाली सरकार बूद चल रहे है अंदोलन च इंजन दा काम कार रहे है जा सकता है और मेरी एक जाती रहे नानु एवी सी कि तुसी एननु छे मीन्या वास्ते वापस लाव तुसी भी विचार जड़ा एक वारी फेर कर लो और किसान जथे बंदियां जड़ियां ओभी विचार कर लाइं एक दूजे नूँ एजूकेट करो जे तुसी समझ देओ कि यह बेतर है तो किसाना नूँ समझा दो किसांथ होनु समझा देंगे छे मीन्या वास्ते कानून जेड़े है जिन्हों अपप पंजाबी के दने ठंडे बस्तेच रख लें ता एक हल जड़ा है निकल सकता से कि सरकार नों भी लगे कि सानु पिच्छे ने आठना पर कि जेड़े स्टेट चांदे है कि यह बेटर है ओ और दे आप दी सहमती के देंगे जेड़े केंदे भी इनननों नहीं होना चाहिए ता एप पंजाब ते हर्याना ता पक्का फेरे सकम ते अभी असी एक कानून जेड़े है पंजाब चे लागूर नहीं होना उता ही काल देर शाम अमीशा दिनाल पंजाब दे लीडरा मुलों मुलाकात किती जान दी है ते जिस तो बाद अब ओहो आके जिस तरह दी ओहो ब्यानबाजी कर देने उस तो आहात जड़े ने ओहो आज़े किसान भी होए हैंगे ने ते इसक चर्चा जड़ी है गिया मीट राजितिक पार्टी नहीं है असी किसान जथे बंदिया नुमाइन देया असी किसान जो दो साथिया मंगा मन लिया जान गिया ता आसी वापस चले जामागे लेकिन नू समझ नहीं आ रहा है कि क्यों पाज़बादे लीडर जड़े है खास रखे पंजाब दे लीडर कि रौना ने जिनना लंबा समा पार्ण के उस्तों बाद पंजाब दे विचे जाकर अपनी रानितिक पार्टी कोई भी खड़ी नहीं करना चाहूं देया है पर पाजपा जड़िया हो गंदी रानिती आ रही है गी आँ अमिशा देना मुलाकात तो बाद सुर्जीद कमार जय सुर्जीद कुमार जयांडी ने इतिता किसान अंदोलन खतम नहीं करना चाओंदे की कुछ किया सुझीत कुमार जयानी ने तुसी भी सुनों किसानों की हर एक बात जो है जो किसानों की हित की बात है वो सरकार सारी माने के लिए त्यार है और किसान जो जी दिपे है और हमने तो पंजाब की जो लॉइन ओडर है वो आज पंजाब में तैस नैस हुआ पड़ा है हमारी वरकरों के आगे घर के जो दरने लगी हुए है और सारी के सारी पूरी करने के लिए सरकार त्यार है जो उन्होंने संका थी उस कानून के अंदर अब सरकार किसान जो बेजिद है कि कानून को वापस लिया जाए किसे लिए यह बात करने कानून किसान जथे बंदियां मुझे यह लग रहा है कि फैसला करना चाहती नहीं है अगर वरक्रद्र यू पहुआ टे जिस्तरा हम ले और ने उसन। लाएक्धी चिंता जाहर किती दि भी और किसानी उंदौलन लाएक कि ए कि लूए उंदौलन किसाना दे हतं निकल जुक्त अब लीक रहा है। इनन इन दोना दे बियाना तो एक गलता साफ है कि सुर्जीत कुमार जयानी याते हरजीत गरेवाल दे ब्यान तो बाद पंजाबी स्यासत पाक सक दिया क्योंकि लगातार इना वनों किसानी उन्दोलों नो लेके वड़े ब्यान देते जारेने उन इना ब्यान देख की माईने निकलनगी एता आणवला समाही देसेगा ब्यूररपोर्ट चैनल वाई अगली मीटिंग जड़ी है किसान देना शायद वी जडिया ना करना फिलहाल मनुदो इजाचा ते तुछी जुड़े रोवाई मीडिया गुरुप देना आलतान वाद